शीशम, सागौन, साल और शिरीष के घने जंगल, जहाँ सूरज की किरणें धरती तक नहीं पहुँच पाती है। चारों तरफ जहाँ तक नजर जाती है, हरे भरे जंगल और दूर तलक ऊंचे ऊंचे पहाड़ दिखाई देते हैं। ये उत्तराखंड और हिमाचल के किसी जगह की बात नहीं हो रही है। ये है मध्य प्रदेश का खूबसूरत और ऐतिहासिक कस्बा अमरकंटक। छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश के बाढ़ पर स्थित अमरकंटक को धार्मिक नगरी के तौर पर देखा जाता है, लेकिन बहुत कम लोगों को पता है कि यहाँ सुंदरता पसरी हुई है। मंदिरों के अलावा अमरकंटक में पहाड़, वाटरफॉल और हरियाली भी देखने को मिलती है। आपको एक बार अपनी आँखों से इस जगह को देखना चाहिए। अमरकंटक मध्य प्रदेश के अनूपपुर जिले के पुष्पराजगढ़ तहसील की छोटी सी जगह है, जिसके चारों तरफ मैकाल, विंध्याचल और सतपुड़ा की पहाड़ियाँ हैं। अमरकंटक से ही नर्मदा नदी का उद्गम होता है। इस जगह को नदियों का शहर कहा जाता है। यहाँ से अमरकंटक ही नहीं पाँच नदियों का उद्गम होता है। समुद्र तल से 3600 फीट की ऊंचाई पर स्थित अमरकंटक अपने चारों तरफ सुंदरता की ओढ़नी बिछाए हुए है। इस जगह का जिक्र महाभारत में भी मिलता है। इस वजह से अमरकंटक हिंदू धर्म में एक पवित्र जगह है। इस शहर को तीर्थराज के नाम से भी जाना जाता है। अगर अब तक आपकी बकेट लिस्ट में अमरकंटक नहीं है तो अब जोड़ लीजिए। हर घुमक्कड़ का एक बार तो अमरकंटक जाना बनता है। कैसे पहुँचे? फ्लाइट से अगर आप फ्लाइट से अमरकंटक जाना चाहते हैं तो निकटतम एयरपोर्ट जबलपुर है। जबलपुर से अमरकंटक की दूरी दो सौ चौवन किलोमीटर है। जबलपुर एयरपोर्ट देश के बड़े शहरों के हवाई अड्डे से अच्छी तरह से कनेक्टेड है। जबलपुर से आप बस से अमरकंटक आ सकते हैं या फिर टैक्सी बुक करके भी पहुँच सकते हैं। ट्रेन से यदि आप अमरकंटक ट्रेन से जाने का प्लान बना रहे हैं तो सबसे नज़दीकी पेंड्रा रेलवे स्टेशन है। पेंड्रा से अमरकंटक लगभग 17 किलोमीटर की दूरी पर है। आप टैक्सी बुक करके अमरकंटक पहुँच सकते हैं। वाया रोड आप वाया रोड भी अमरकंटक आ सकते हैं। खुद की गाड़ी से अमरकंटक जाना चाहते हैं तो आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। रोड अच्छी है तो आप आराम से अमरकंटक पहुँच सकते हैं।
इसके अलावा अमरकंटक के लिए मध्य प्रदेश के लिए बड़े और आसपास के शहरों से बस आराम से मिल जाएगी। कब जाएं? अमरकंटक बेहद खूबसूरत जगह है। अगर आप सही मौसम में जाते हैं, तब तो आपको अमरकंटक का सबसे खूबसूरत रूप दिखाई देगी। मेरा सुझाव है कि आप अमरकंटक सर्दियों में जाइए, खासकर जनवरी में। जनवरी में ही अमरकंटक में शहर का सबसे बड़ा फेस्टिवल नर्मदा जयंती मनाया जाता है। वैसे आप कभी भी अमरकंटक आ सकते हैं। अमरकंटक एक धार्मिक और ऐतिहासिक जगह है। ऐसे में आपको यहाँ ठहरने की भी कोई दिक्कत नहीं होगी। यहाँ पर छोटे बड़े हर प्रकार के होटल आपको मिल जाएंगे। आप अपने बजट के हिसाब से ठहरने का ठिकाना चुन सकते हैं। क्या देखें? एक नर्मदा कुंड अमरकंटक की सबसे ऐतिहासिक और फेमस जगहों में से एक है नर्मदा कुंड। नर्मदा कुंड वही जगह है जहां से नर्मदा का उद्गम होता है। नर्मदा कुंड के परिसर में कई मंदिर हैं। आप नर्मदा मंदिर, शिव मंदिर और राधा कृष्ण मंदिर को देख सकते हैं। इसके अलावा नर्मदा कुंड में सुबह शाम होने वाली आरती को जरूर देखें। यहाँ पर आपको शांति तो मिलेगी ही, इसके अलावा मन को सुकून भी मिलेगा। जनवरी में अमरकंटक आते हैं तो नर्मदा जयंती को भी देख सकते हैं। आप नर्मदा आए तो इस जगह को जरूर देखें। दो कलाचुरी काल के प्राचीन मंदिर नर्मदा कुंड के दक्षिण में कुछ ही दूरी पर कलाचुरी काल के प्राचीन मंदिर हैं। ये मंदिरों का एक पूरा समूह है। इनमें सबसे फेमस पातालेश्वर महादेव मंदिर है। इसके अलावा शिव, विष्णु, जोहिला और कर्ण के मंदिर हैं। माना जाता है कि 1042 से 1072 ईस्वी के बीच इन मंदिरों को कलाचुरी राजाओं ने बनवाया था। इन मंदिरों का आर्किटेक्चर बेहद शानदार है। इन मंदिरों को आपको इनके बेजोड़ और अद्भुत आर्किटेक्चर के लिए जरूर देखना चाहिए। कपिल धारा अमरकंटक एक संगम है, जहां धार्मिकता और प्राकृतिक सौंदर्य का मिलन होता है। यहाँ एक तरफ ऐतिहासिक मंदिर है तो दूसरी तरफ झरने, नदियां और घने जंगल हैं। अमरकंटक में खूबसूरत वाटरफॉल है कपिल धारा। कपिल धारा वाटरफॉल में नर्मदा नदी का पानी 100 फीट की ऊंचाई से नीचे गिरता है। घने जंगलों के बीच जब आप इतनी ऊंचाई से पानी को गिरते हुए देखेंगे तो आपका मन खुश हो उठेगा। अगर आपको प्रकृति का अनुभव करना है तो अमरकंटक के कपिल धारा वाटरफॉल जरूर देखें।
दुग्ध धारा वाटरफॉल अमरकंटक में कपिल धारा वाटरफॉल के अलावा एक और झरना है, दुग्ध धारा। कपिल धारा से लगभग एक किलोमीटर पैदल चलने पर आपको दुग्ध धारा वाटरफॉल मिलेगा। यहाँ तक पहुँचने का रास्ता कठिन जरूर है, लेकिन जब आप इस झरने को देखेंगे तो सारी मुश्किलों को भूल जाएंगे। यहाँ आपको नर्मदा का पानी दूध जैसा सफेद दिखाई देगा। उसी वजह से इस वाटरफॉल का नाम दुग्ध धारा पड़ा है। जिनका मानना है कि अमरकंटक में कुदरती की खूबसूरती नहीं है, उनको दुग्ध धारा वाटरफॉल देखना चाहिए। सोनमुंग अमरकंटक में एक जगह है सोनमुंग, जिसे सोनमुड़ा भी कहते हैं। इस जगह के बारे में बहुत कम लोगों को पता है। सोनमुंग में सोन नदी का उद्गम होता है। सोन नदी को स्वर्ण नदी के नाम से भी जाना जाता है। माना जाता है कि इस नदी में सोने के कण मिले होते हैं। सोनमुंग से दिखने वाले खूबसूरत नज़ारा हर किसी का मन मोह लेता है। प्रकृति प्रेमियों के लिए ये जगह किसी स्वर्ग से कम नहीं है। अमरकंटक में नर्मदा नदी का उद्गम तो देखते ही हैं, सोन नदी का उद्गम भी देखें। कबीर कोठी अमरकंटक कई साधु महात्माओं की तपोस्थली रही है। कबीरदास ने भी अमरकंटक में कई साल गुजारे थे। कबीर ने जिस कुटिया में ध्यान किया था उसे कबीर कोठी के नाम से जाना जाता है। इसके अलावा एक चबूतरा भी बनाया गया है, जिसे कबीर चौरा के नाम से जाना जाता है। अगर आप अमरकंटक जाते हैं तो इस जगह पर जरूर जाएं। इसके अलावा पास में ही माई की बगिया है। माना जाता कि कि यहाँ पर नर्मदा अपने बचपन में खेलती थी। इसके अलावा आप अमरकंटक में श्री यांत्रा मंदिर, मृत्युंजय आश्रम, भृगु कमंडल और जलेश्वर महादेव मंदिर को देख सकते हैं।